Hello students, welcome back to the channel Dinesh sir live study. आप मेरे साथ सीख रहे हैं इलेवेंथ स्टैंडर्ड का साइंस वालों का जो मैथ्स है। मैथ्स टू में हमने chapter number one complex number जारी रखा है। एक्सरसाइज वन पॉइंट वन के अंदर क्वेश्चन नंबर एट तक हमने लास्ट लेक्चर में कर लिया था। इस लेक्चर के साथ हम स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर नाइन और उसके बाद के क्वेश्चन। यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर नाइन है कहता है find the value of. Question number nine के अंदर फर्स्ट और सेकंड देखोगे दो क्वेश्चन है, वन और टू। इसके अंदर इसकी वैल्यू फाइंड करना है, इवेल्युएट करना है, बहुत ही आसान है। जैसे कि आप जानते हो कि i is equal to root minus one होता है, i square minus one, i cube minus i और i raise to four one होता है। तो ये बेसिक चीज है, मैं हर लेक्चर में आपको बार बार बता रहा हूँ, इसको याद रखना है। यहाँ पर जो ये है सारी चीजें i raise to forty nine sixty eight, कितना भी बड़ा नंबर होने दो उसे i raise to four four के मल्टीपल में कन्वर्ट करो, क्योंकि उसकी वैल्यू वन होती है, इजीली सॉल्व होगा। फोर्टी नाइन यहाँ पर है तो फोर का मल्टीपल फोर्टी नाइन के करीब क्या होगा, फोर्टी एट। कैसे कर सकते हैं देखो, ट्वेल्व फोर जा ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट होता है। ओके, तो यहाँ पर पहले तो मैं लिख देता हूँ I raise to forty nine को i raise to forty eight into i raise to one, forty eight और वन मिलके फोर्टी नाइन हो गया और ये फोर का मल्टीपल है। Then plus i raise to sixty eight, अब सिक्सटी एट फोर से डिवाइड कर दो ना सिक्सटी एट को सीधा इस तरह से, तो फोर वन जा फोर टू आया, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। देखो ये डायरेक्ट आ रहा है आई रेज टू फोर और सेवनटीन, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट, एटी नाइन को फोर से डिवाइड करो, ये शॉर्टकट ट्रिक है समझो, फोर टू जा एट, फोर टू जा एट, ट्वेंटी टू, एटी एट होता है, मतलब i raise to four into twenty two कर सकते हैं, या I raise to eighty eight करो, अगले स्टेप में करेंगे वो I raise to eighty eight, समझ में आ रहा है, इसको इस तरह से ब्रैकेट दे सकते हो, और into i raise to one, eighty eight और one eighty nine plus i raise to one one ten है, तो one one sorry one hundred ten है, वन वन जीरो, फोर से करोगे तो क्या आएगा, फोर टू ज़ा एट, एट आया थ्री बच गया थर्टी, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट। तो देखो ये four raise to twenty seven करना पड़ेगा, इसको हटा देते हैं यहाँ से, four raise to twenty seven, i raise to four raise to twenty seven, तो कितना हो रहा है देखो वन जीरो एट आ रहा है मल्टीप्लाई करने पर, वन वन जीरो चाहिए तो आई स्क्वायर अलग से कर दो, तो ये क्या हो रहा है कि i raise to one zero eight, मैंने डायरेक्ट लिख दिया, उसको अगले स्टेप में करेंगे, एक minute, i raise to one zero eight और इंटू आई स्क्वायर, ये सब रफ मैंने क्या किया उन नंबर्स को फोर से डिवाइड करके चेक किया कि फोर का मल्टीपल क्या आ रहा है। अब देखो ये आई रेस टू फोर करो, फोर्टी एट कब आएगा, ट्वेल्व फोर ज़ा forty eight, i raise to one को आई रखो, फिर आई रेस टू फोर यहाँ पर भी मैंने डायरेक्ट लिखा था इसको, अगर हाँ ये तो सिक्सटी एट था डायरेक्ट किया था, कोई बात नहीं। यहाँ पर चलो अगले स्टेप में सब करेंगे, ये आई रेस टू एटी एट देखो आई रेस टू फोर और एटी एट मतलब ट्वेंटी टू फोर ज़ा एटी एट इंटू आई, यहाँ पर I raise to one zero तो I raise to four, four में किस किसका मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा तो फोर टू ज़ा एट और फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी सेवन, फोर ज़ा है। आई स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन होता है। आप सिंप्लीफाई करो, I raise to four one, one raise to twelve, अच्छा इंटू आई भी है, इंटू आई रखो ये आई रेस टू फोर यानी one raise to seventeen, I raise to four one raise to twenty two into I, I raise to four one raise to twenty seven into minus one. अब क्या करोगे देखो one raise to twelve, one का पावर कुछ भी होगा तो वन ही आएगा, तो one into I I plus one raise to seventeen one ही आएगा, I raise to twenty two one into ये देखो आई है plus one raise to twenty seven one into ये माइनस वन है। सिंप्लीफाई कर लो और I plus one plus one into I I plus minus minus one into one one. तो देखो ये आई आई और आई यहाँ पर कैंसिल नहीं होगा, आई और आई यहाँ पर ये वन और माइनस वन ये कैंसिल होके जीरो हो जाएगा, यहाँ I I I two I हो जाएगा। एक बार चेक कर लेते हैं गलत तो नहीं हो रहा है। सारी की सारी चीज़ें प्लस है, फोर्टी नाइन को forty eight plus I, I raise to four raise to seventeen, four sixty eight, eighty nine है तो ये हो गया वन जीरो एट और आई स्क्वायर। अब ये फोर्टी एट को फोर इंटू ट्वेल्व किया, okay four into twelve forty eight, तो आई रेस टू फोर ये वन होगा, वन रेस टू ट्वेल्व ये वन, ओहो यहाँ देखो ये वन है, अच्छा ये वन वन इंटू आई मैंने किया बराबर है, ये वन इंटू आई बराबर है वन इंटू आई। फिर यहाँ पर I raise to four one raise to seventeen तो ये वन आ गया, फिर I raise to twenty one raise to twenty two one into I आ गया, plus I raise to four one raise to twenty seven one आ गया इंटू माइनस वन बराबर है, फिर आई फिर plus one one into I I one into minus one minus one, one minus one cancel, I और आई मिलके टू आई। एकदम परफेक्ट है। एक तरह एक बार कभी भी चेक कर लेना चाहिए सॉल्व करने के बाद कि कहीं गलत तो नहीं हो रहा है। तो ये नाइन्थ का फर्स्ट हुआ, सेकंड देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन के अंदर बहुत ही आसान है, आई को आई रखो, आई स्क्वायर माइनस वन होता है, आई क्यूब माइनस आई होता है और आई रेस टू फोर जो होता है ये वन होता है। सिंपली वैल्यू रख दो, I plus minus minus one plus minus minus I plus one. ये देखो आई और माइनस आई जीरो हो जाएगा, माइनस वन और प्लस वन जीरो हो जाएगा, तो ये हो गया जीरो। तो ये आपका आंसर आ गया। ये बहुत ही आसान था सेकंड। अच्छा ये फर्स्ट भी वैसा ही था, यहाँ पर क्या किया हमने फोर्टी नाइन सिक्सटी एट सबको फोर से डिवाइड करके इस तरह से किया है, फोर का multiple I raise to four लाने की कोशिश की है। ओके चलो कॉपी करो इसको, नाइन्थ हो गया, अगला देखते हैं। टेंथ क्वेश्चन में यहाँ पर सिंप्लीफाई करने के लिए कहा गया है, क्वेश्चन नंबर टेन सिंप्लीफाई, और इतना लंबा चौड़ा आपको फ्रैक्शन दिख रहा है, न्यूमरेटर है, डिनोमिनेटर है, आई के पावर आप देखोगे फाइव हंड्रेड है सब कुछ। कैसे किया जाए, सिंप्लीफाई कैसे करें, बहुत ही आसान है बच्चों, एकदम ध्यान से देखो। करना क्या है, देखो ये सारे आई के पावर दिख रहे हैं सारे, तो ये I raise to five ninety two five ninety देखोगे तो नाइन्टी टू से नाइन्टी हुआ, फिर eighty eight eighty six eighty four, दो दो कम हो रहा है पावर, दो दो कम हो रहा है, और सबसे कम कौन सा है फाइव हंड्रेड एटी फोर। तो आप क्या करो, सब में से five I raise to five hundred eighty four common numerator में, और नीचे भी ऐसे ही करो, I raise to five eighty two, फिर एटी हो गया, दो कम हो गया, फिर एट सेवेंटी एट, दो कम हो गया पावर, सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी फोर, दो दो कम हो गया, तो सबसे छोटा फाइव सेवेंटी फोर है। तो आप नीचे जो है डिनोमिनेटर में I raise to five seventy four common ले लो। ओके, अब यहाँ से देखो I raise to five ninety two में से फाइव एटी फोर कॉमन है, तो कितना बच गया, आई रेस टू एट बच गया, फाइव एटी फोर और एट नाइन्टी टू होता है, प्लस फाइव नाइन्टी में से फाइव एटी फोर कॉमन आया तो आई रेस टू सिक्स बच गया, फाइव एटी एट में से फाइव एटी फोर कॉमन आया तो आई रेस टू फोर बचा, फाइव एटी सिक्स में से फाइव एटी फोर कॉमन आया तो आई स्क्वायर बचा, और फाइव एटी फोर पूरा का पूरा कॉमन आया, कुछ नहीं बचा तो वन बच गया। ठीक है, अब यहाँ नीचे देखो five seventy four, I raise to five seventy four common ले लिया हमने, तो फाइव एटी टू में से फाइव सेवेंटी फोर कॉमन आया तो यहाँ पर आई रेस टू एट बच गया, फाइव एटी में से फाइव सेवेंटी फोर कॉमन आया तो I raise to six, five seventy eight में से फाइव सेवेंटी फोर कॉमन आया तो I raise to four, five seventy six में से फाइव सेवेंटी फोर कॉमन आया तो आई रेस टू टू बचा, I raise to five seventy four पूरा का पूरा कॉमन आया तो वन बच गया। देखा हमने क्या किया, सिंप्लीफाई, ये पूरा जो टर्म था सबसे छोटा टर्म था I raise to five eighty four, I raise to five ninety two सबसे बड़ा था, तो इस फाइव एटी फोर को कॉमन लिया तो फाइव नाइन्टी टू में से फाइव एटी फोर कॉमन आता है तो यहाँ पर आई रेस टू एट बन जाएगा, आई रेस टू तो रहेगा हर बार। वैसे ही नीचे भी इसको कॉमन लिया, इससे हुआ क्या, ये जो ब्रैकेट वाला टर्म है देखो दोनों सेम आ गया, I raise to eight plus I raise to six, I raise to four, I raise to I square plus one, और इसको सिंप्लीफाई भी कर सकते हो या तो ऊपर नीचे सेम मल्टीप्लाई में, तो ये पूरा का पूरा ब्रैकेट कैंसिल भी कर सकते हो, या तो सिंप्लीफाई करोगे तो वही आने वाला है, आई का पावर है, कैंसिल ही कर देना। अब यहाँ पर जो बचा है देखो I raise to five eighty four, और ये जो आई का पावर ये ऊपर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, डिवाइड हो रहा है इसलिए फाइव सेवेंटी फोर। सो क्या आ गया, I raise to five eighty four minus five seventy four, तो कितना आ गया, टेन आ गया, I raise to ten. I raise to ten मतलब क्या, I raise to eight into I square. I raise to eight क्या होता है, आई रेस टू फोर का स्क्वायर इंटू आई स्क्वायर। क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि I raise to four one होता है। अब यहाँ पर आगे करो, आई रेस टू फोर क्या, वन, वन का स्क्वायर, ओके, इंटू ये क्या है, I square minus one, okay. तो ये क्या आ रहा है देखो, one square one into minus one. So finally क्या आंसर आया, one into minus one minus one answer आया। एक बार ये जो आंसर आया माइनस वन, इसका भी हमने चेक भी किया, परफेक्ट आंसर है। टेक्स्ट बुक के पीछे जो आंसर दिया है वो प्रिंटिंग मिस्टेक है, वहाँ माइनस नहीं है, इसका आंसर माइनस वन ही आना चाहिए। परफेक्ट आंसर, इसको कॉपी कर लो। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, इलेवेंथ वाला। अगला जो क्वेश्चन है इलेवेंथ और ट्वेल्थ बहुत ही आसान है, ध्यान से देखो। Find the value of one plus I square plus I raise to four plus I raise to six plus I raise to S plus so on और plus I raise to twenty. तो बड़े आसान तरीके से इसकी वैल्यू आप फाइंड कर सकते हो। ये वन है, देखो ये आई स्क्वायर है, इसका अंदर बीच में जो वैल्यूज दी है वो भी लिख सकते हो आप। यहाँ पर देखोगे तो ये आई स्क्वायर को आप माइनस वन ले सकते हो direct, I raise to four को वन ले सकते हो, आई रेज टू सिक्स है या I raise to four into I square कर सकते हो, आई रेज टू एट को I raise to four square कर सकते हो, आई रेज टू नाइन को आप ऐसे कर सकते हो आई रेज टू फोर फिर आई रेज टू नाइन है ना, तो एक काम करो I raise to eight into I raise to one कर दो, है ना, सब लेना पड़ेगा ये डॉटेड के अंदर। फिर आई रेज टू टेन को आप कर सकते हो I raise to eight I square, फिर आई रेज टू इलेवन जो है सब ट्वेंटी तक जाना है, आई रेज टू इलेवन को I raise to eight into I cube, फिर आई रेज टू ट्वेल्व को आई रेज टू समझो आप ऐसे लिख सकते हो फोर क्यूब कर सकते हो आई रेज टू ट्वेल्व को। Okay, I raise to thirteen को आप ऐसे कर सकते हो I raise to twelve into I raise to one, I raise to fourteen को कर सकते हो I raise to twelve into I square, I raise to fifteen तो I raise to twelve I cube, फिर आई रेज टू सिक्सटीन तो सिक्सटीन लिख दो, फोर का मल्टीपल है direct, I raise to seventeen sixteen, I raise to sixteen into I raise to one, I raise to sixteen और I raise to two eighteen हो गया, आई रेज टू सिक्सटीन और थ्री नाइनटीन हो गया, और आई रेज टू ट्वेंटी को आप डायरेक्ट लिखो I raise to four raise to four five twenty. या तो अब इसको अच्छे से सॉल्व करते देखो क्या है, देखो वन वन, अच्छा ये वन और माइनस वन जीरो हो गया, कट कर दो, वन प्लस यहाँ से, हाँ आई रेज टू फोर क्या होता है one, one into I square, I square minus one होता है, minus one into one minus one, direct कर रहा हूँ मैं, चलेगा किया तो I raise to four one, one का square one, I raise to eight one. देखो यहाँ पर मैं पहले ही बता दूँ I raise to four eight twelve sixteen ये जितने भी आएंगे सब वन होता है, तो I raise to eight one, one into I I, तो आई को थोड़ा घुमा के लिखो, फिर ये I raise to eight one, I square क्या होता है माइनस वन, तो ये माइनस वन हो गया, फिर ये I raise to eight one है, चलो इसको हटा दो, I cube minus one minus I, हाँ minus I, I raise to four one, one का cube one, I raise to twelve one, one into I I, I raise to twelve one, one into I square क्या होता है माइनस वन होता है, प्लस ये लेना है I raise to twelve one और आई क्यूब माइनस आई, ये last line, I raise to sixteen one, I raise to sixteen one into I I, I raise to sixteen one, one into I square minus one, I raise to sixteen one और आई क्यूब क्या है माइनस आई है, और plus I raise to four one, one raise to five one आ गया। अब फटाफट कैंसिल आउट कर दो, क्या बचता है देखो ये वन और minus one cancel, one minus one cancel, ये आई और माइनस आई कैंसिल, ये वन और माइनस वन कैंसिल, ये आई और ये माइनस आई कैंसिल, ये वन माइनस वन कैंसिल, ये आई माइनस आई कैंसिल, सिर्फ वन रह गया। ओके वन, तो लास्ट में फाइनल आंसर वन आ गया। ये है क्वेश्चन नंबर इलेवन। थोड़ा सा लंबा चौड़ा था, ट्वेंटी टर्म्स थे इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं, इस तरह से करना, ट्वेंटी टर्म्स नहीं था, आई रेस टू ट्वेंटी तक था, तो ये डॉट डॉट वाले भी हमने कंसिडर करके सिंपली कर दिया।
अभी यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लेते हैं, ये भी ऐसा ही है, शो that करना है। शो that करना है तो आपको प्रूफ करना है, मतलब आप एल एच एस ले लो इक्वल के पहले वाला one plus i raise to ten plus i raise to hundred और यहाँ पर है minus i raise to one thousand, इसका आंसर जीरो आना चाहिए। तो बहुत ही आसान है, ये सारी चीज़ें लेके आओ। आई रेस टू फोर के मल्टीपल में वन हो जाता है वो, तो यहाँ पर देखो ये वन है already, I raise to ten को हम करेंगे आई रेस टू एट और i square, I raise to hundred को हम करेंगे I raise to four, four का twenty five, twenty five four ज़ा हंड्रेड, और आई रेस टू थाउजेंड को हम करेंगे i raise to four, four into two fifty, two fifty four ज़ा वन थाउजेंड, तो आई रेस टू के फॉर्म फोर के फॉर्म में कर दिया। So one plus i raise to eight क्या होता है, वन होता है ये सारे, so one into i square, i square minus one, i raise to four one, one raise to twenty five, i raise to four one raise to two fifty. देखो ये वन प्लस माइनस वन, तो ये वन माइनस वन प्लस ये वन है और माइनस वन का power twenty five one, one का पावर टू फिफ्टी भी वन होगा। So one minus one zero, one minus one zero, तो आंसर आया जीरो। सो यहाँ से हम लिख सकते हैं जो एल एच एस है, L H S is equal to R H S, hence proved. इस तरह से आप लिखोगे और बाद में ये क्वेश्चन जो था वो पूरा लिख डालो, this is equal to zero. तो ये हो गया आपके सामने इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्वेश्चन, बड़ी ही आसान तरीके से कॉपी कर लो। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirteenth, is this is a real number, justify. क्या करना है, देखो ये जो है सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, one plus i raise to fourteen, i raise to eighteen, i raise to twenty two, इसको सिंप्लीफाई करो। रियल नंबर है या नहीं चेक करना है। रियल नंबर आने के लिए जो आंसर में आई नहीं आना चाहिए, अगर आंसर में आई है मतलब वो कॉम्प्लेक्स नंबर है यानी इमेजनरी है, तो आई नहीं आना चाहिए। सॉल्व करते जैसे कर रहे थे, आई रेस टू फोर्टीन को i raise to twelve into i square कर सकते हो, जैसे मैंने बताया i raise to four, i raise to eight, i raise to twelve, इस फॉर्म में लाना है, फोर के मल्टीपल फॉर्म में। आई रेस टू एटीन को i raise to sixteen into i square कर सकते हो, सिक्सटीन टू एटीन हो गया। आई रेस टू ट्वेंटी टू को आई रेस टू ट्वेंटी और आई स्क्वायर कर सकते हो, ट्वेंटी और टू, फोर के मल्टीपल लाना है आपको, याद रखो बस। तो ये क्या हो जाएगा, one plus i raise to twelve one होता है, i square minus one, i raise to i raise to sixteen one होता है, i square minus one, i raise to twenty one होता है, आई स्क्वायर माइनस वन होता है। यहाँ पर देखो ये वन है, one into minus one minus one, one into minus one minus one, one into minus one minus one, तो ये वन और माइनस वन जीरो हो गया, आंसर आया minus one minus one minus two. अब ये माइनस टू में आई आया क्या, नहीं। सो, यहाँ पर लिखोगे which is real number, which is real number, okay, इस तरह से लिखोगे, कॉमा देके बाद में लिखो हेंस ये, आ, फिर कॉमा देके लिखोगे this is real number, okay. ये जो पूरा क्वेश्चन लिख के लिखना this is real number, वो आप खुद से करो, लास्ट में लिखना फाइनल आंसर, ओके। अभी evaluate question number fourteen, evaluate का मतलब होता है वैल्यू फाइंड करो, तो वही तरीका अपना आई रेस टू थर्टी सेवन है, फोर का मल्टीपल कौन होता है, फोर का थर्टी टू होता है, देखो i raise to thirty two, four eight thirty two होता है, और आई रेस टू अच्छा थर्टी सिक्स भी होता है, थर्टी सेवन के करीब थर्टी सिक्स है, और i raise to one, thirty six और वन थर्टी सेवन हो गया, वन अपॉन है कोई प्रॉब्लम नहीं, आई रेस टू सिक्सटी, तो फोर से ना आप क्या करो सिक्सटी सेवन को फोर से डिवाइड कर दो, फोर वन ज़ा फोर टू आया, तो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर है ना, तो आई देखो सिक्सटीन आया, मतलब I raise to four raise to six sixty four ले सकते हैं, और I three sixty four क्या होता है, फोर सिक्सटीन फोर था सिक्सटी फोर, ऐसे मैंने ले लिया, जानबूझ के ऐसे ले रहा हूँ मैं। I raise to thirty six होगा, आई रेस टू फोर और क्या आ जाएगा नाइन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स है ना, इस तरह से फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स। फिर आई रेस टू वन का आई कर दिया, यहाँ पर I raise to sixty four है तो फोर सिक्सटीन फोर ज़ा है ना, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू टू ज़ा सिक्सटी फोर ये आ गया। आई क्यूब क्या होता है, माइनस आई होता है। मैं अभी तक सिंप्लीफाई कर रहा हूँ उसको, आई रेस टू फोर के पावर में कन्वर्ट कर रहा हूँ जिससे वन आ जाएगा वो। सो ये हो गया one, one raise to nine, one into I आ गया ये, प्लस वन अपॉन ये one raise to sixteen, one आ गया इंटू माइनस आई। अब जो है और सिंप्लीफाई करो, one into I I plus one upon one into minus I minus I, ये माइनस यहाँ दे दो, ये माइनस हो गया, प्लस माइनस माइनस। अब इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, I into I I square minus one upon I, इस तरह से क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया। आई स्क्वायर क्या होता है, I square minus one minus one upon I, so minus one minus one क्या होता है, माइनस टू अपॉन आई। लेकिन कभी भी अपॉन में आई मत रखो, तो कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर दो, आई का आई से ही मल्टीप्लाई कर दो, सिर्फ आई से, ये हो जाएगा minus two I upon I I I square. So ये हो जाएगा minus two I, I square क्या होता है minus one, okay minus minus cancel, so answer आ गया two I upon one, two I आ गया। तो इसको हमने इवेल्युएट किया, अपॉन में था कोई प्रॉब्लम नहीं। हायर पावर को आई रेस टू फोर के पावर में कन्वर्ट करो, I raise to four one होता है, इस तरह से सिंप्लीफाई कर दो। अपॉन में कभी आई आता है तो कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करो, या सिंपली सिर्फ आई है तो आई से मल्टीप्लाई कर दो। मुझे इसको सिर्फ सिंपल करना था, तो टू I answer यहाँ पर आ चुका है। ये जो आंसर आया है minus two I, okay, text book के पीछे आप आंसर मैच करोगे वहाँ जीरो दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ जो क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन में I raise to thirty seven है, उसके हिसाब से हमने जो सॉल्व किया परफेक्ट है, हमारा आंसर सही है। पीछे जो जीरो दिया है तो हुआ क्या है कि ये जो क्वेश्चन लास्ट ईयर भी था, मतलब जब ओल्ड सिलेबस था तब ओल्ड सिलेबस में यहाँ पर ये question I raise to thirty one था, तो अगर यहाँ पर थर्टी वन होता है तो इसका आंसर जीरो आएगा। समझ में आ रहा है? पहले हम लोग जो कराते थे पिछले पिछले साल के पिछले साल के बच्चों को ओल्ड सिलेबस, तो यहाँ थर्टी वन होता था तो ये जीरो आता था। यहाँ पर क्या हुआ है कि जो क्वेश्चन है बदल के आया थर्टी सेवन है, तो उसका आंसर यही आएगा। पीछे जो आंसर दिया है जीरो वो गलत है, अगर जीरो होना चाहिए तो यहाँ पर अगर समझो क्वेश्चन में करेक्शन आता है थर्टी सेवन की जगह थर्टी वन, तो आंसर जीरो आ सकता है। तो आपको उससे लेना देना नहीं है, आपको पीछे आंसर सिर्फ रेफरेंस के लिए होता है। फिर भी बहुत सारे बच्चे मुझे बोलते हैं सर आपने जो किया वो आंसर गलत है, तो ऐसा नहीं होता बच्चों। बहुत सारे बात जो न्यू टेक्स्ट बुक आई है उसमें बहुत सारी प्रिंटिंग एरर्स है, उसकी वजह से हम लोग जो आंसर लाते हैं वो आंसर पीछे मैच नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन बदल दिया गया होता है लेकिन वो लोग ने आंसर नहीं बदला होता है, ऐसा भी होता है। तो हम जो करते हैं उसको एक बार चेक कर लेंगे, हमारे सारे स्टेप सही है तो ये राइट आंसर है, कोई प्रॉब्लम नहीं। कॉपी कर लो इसको, टू आई राइट है इस क्वेश्चन के लिए। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं।
दो क्वेश्चन और देख लेते हैं। ओके, इस लेक्चर को यहाँ फिनिश करेंगे हम। प्रूफ that करना है, एल एच एस ले लो। क्या प्रूफ करना है देखो, one plus i raise to four है into one plus one upon i raise to four है, आंसर सिक्सटीन आना चाहिए इन दोनों का मल्टीप्लाई करके। तो हम क्या करेंगे, दोनों का रेस टू फोर है तो दोनों का जो पावर है कॉमन ले लो, one plus i into one plus one upon i, इन दोनों का जो पावर है फोर फोर कॉमन ले लिया, ऐसे दोनों का फोर कॉमन ले लो, दोनों के बीच में मल्टीप्लाई है तो ऐसा कर सकते हैं। अब इसको सिंप्लीफाई करो, ये वन प्लस आई है इंटू इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करो, one plus one into i i i plus one, तो ये भी वन प्लस आई हो गया exactly, i into one i और वन प्लस आई मैंने ऐसे कर दिया और आई, क्योंकि यहाँ पर वन प्लस आई था। देखोगे वन प्लस आई दो बार है तो वन प्लस आई का होल स्क्वायर हो गया, कोई मल्टीप्लाई दो बार टर्म होता है उसका स्क्वायर करते हैं अपॉन I. But यहाँ पर इसका पूरे का रेस टू फोर भी था, ये नहीं भूलना है हमें, पूरे का पावर फोर था, ठीक है। अब इसको क्या करो, वन प्लस आई स्क्वायर है ना, तो ये जो पावर फोर है इसको भी दे दो, इसको भी दे दो, तो इसको एक्सपांड करके दो, one plus a plus b the whole square क्या होता है, one plus two into one into i two i plus i square, ये क्या हुआ ए प्लस बी का होल स्क्वायर हुआ, उसका पावर फोर अपॉन ये जो आई है उसका भी पावर फोर। तो यहाँ देखोगे ये one plus two i, i square क्या होता है minus one raise to four, और one i raise to four क्या होता है वन, वन और माइनस वन जीरो हो गया, two i raise to four, तो टू रेस टू फोर क्या है, तो टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट टू ज़ा सिक्सटीन होता है, सिक्सटीन और आई रेस टू फोर हो गया, और अपॉन वन हटा दो, sixteen, i raise to four क्या होता है one, sixteen into one sixteen. क्या लाना था देखो, यही लाना था। So is equal to right hand side, आप लिखोगे हेंस प्रूव्ड, इस तरह से लिखना चाहिए हेंस प्रूव्ड, और लास्ट में क्वेश्चन लिखना चाहिए। तो बड़े आसानी से हमने फिफ्टींथ कर लिया। अब सिक्सटींथ भी देख लो इसी के साथ, ये है इवेल्युएट करना है, फाइंड the value करना है, तो बहुत आसानी से कर सकते हैं हम इसको। क्या कर सकते हैं, i raise to six seven eight nine, तो सबसे कम क्या है आई रेस टू सिक्स है, देखो सिक्स सेवन एट नाइन में ये कॉमन ले लो उसको, तो यहाँ कुछ नहीं बचा तो one, i raise to seven में से सिक्स बाहर आया तो आई बचा, आई रेस टू एट में से सिक्स बाहर आया तो आई स्क्वायर बचा, आई रेस टू नाइन से आई रेस टू सिक्स आया तो आई क्यूब बचा, और ये क्या है आई स्क्वायर क्या होता है माइनस वन, और आई क्यूब क्या होता है माइनस आई। चलो ठीक है, आई रेस टू सिक्स को हम कर सकते हैं i raise to four into i square, six है ना तो फोर और टू किया, फोर आएगा तो वन होता है, आई रेस टू फोर हमेशा लाते हैं। यहाँ पर क्या है देखो वन प्लस आई और आई स्क्वायर क्या होता है माइनस वन और आई क्यूब क्या होता है माइनस आई, और अपॉन में क्या है minus one plus minus minus i है। I raise to four one, one into i square, तो वन इंटू आई स्क्वायर क्या है माइनस वन। यहाँ पर देखो वन माइनस वन कैंसिल हो गया जीरो, और आई और माइनस आई जीरो हो गया। सो अंदर क्या बचा है, अंदर जीरो बच गया, जीरो।
minus one minus i. अब देखो ये one into minus one minus one into zero, zero into anything zero upon minus one minus i, zero upon anything zero. तो इसकी वैल्यू फाइंड करनी थी, इसकी वैल्यू जीरो आ गई। इस तरह से ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन करना है। तो चलो इसको कॉपी कर लो फिफ्टीन और सिक्सटीन को। सो स्टूडेंट्स अभी आपने मेरे साथ देखा क्वेश्चन नंबर नाइन से लेकर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन तक हमने लगभग बहुत सारे क्वेश्चन आज सॉल्व किए हैं। अब इस एक्सरसाइज के अंदर वन पॉइंट वन के अंदर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर तक है। इसके बाद जो क्वेश्चन है seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three, इतने जो क्वेश्चन हैं वो प्रूफ वाले क्वेश्चन हैं और ट्वेंटी फोर अपने आप में एक अलग क्वेश्चन है। इस साल पच्चीस परसेंट सिलेबस रिड्यूस हो गया है इक्कीस में जो एग्जाम देने वाले हैं ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, लेकिन मैं आपको पूरा सिलेबस कराने वाला हूँ। उसके बाद आपको जो लगता है उतना पढ़ सकते हो, जो सिलेबस आपका कम हुआ होगा वो देख लेना, और उतना नहीं पढ़ोगे तो भी चलेगा। बट अभी स्टार्टिंग में कोशिश करो पूरा का पूरा पढ़ने। अगर आप जेई मेंस की तैयारी कर रहे हो, सीईटी की तैयारी कर रहे हो, तो आपको पूरा पढ़ना चाहिए, ठीक है। और जब एग्जाम आएगी तो आप देखना वो रिवीजन नहीं करने का जो नहीं आने वाला है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो सेवनटीन से लेकर ट्वेंटी थ्री है प्रूफ वाले और ट्वेंटी फोर, ये हम आगे के दो लेक्चर्स में पूरा करने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ बने रहो। कॉम्प्लेक्स नंबर आप सीख रहे हो, chapter number one maths two का पूरे मैथ्स के अंदर जो मैथ्स वन मैथ्स टू है साइंस वालों का मैंने कंप्लीट कर दिया है। प्लेलिस्ट में जाओगे तो सीरीज में सारी प्लेलिस्ट आपको अवेलेबल है। Dinesh sir live studies channel के होम पेज पर आप जाओगे तो सारे चैप्टर्स चैप्टर नंबर के साथ मैंने अच्छे से व्यवस्थित रखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। और हर एक चैप्टर का पार्ट वन देखो, वो होने के बाद पार्ट टू देखो, पार्ट थ्री देखो। कुछ चैप्टर्स के अंदर लास्ट लास्ट के कंसेप्ट बाकी हैं, कुछ चैप्टर्स के अंदर वो मैं अब कंप्लीट करने वाला हूँ। जैसे चैप्टर नंबर वन मेरा बाकी था, ये अभी कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं जो चैप्टर्स जैसे ट्रीगो के अंदर जो कुछ बाकी था, पिछले इलेवेंथ में क्या होता है बच्चों, आप लोग जो कॉलेज में जाओगे तो जो कॉलेजेस के टीचर होते हैं पूरा का पूरा चैप्टर नहीं पढ़ाते हैं, वो अपने लेवल पर कुछ चैप्टर के जो लास्ट के पार्ट है ओमिट कर देते हैं, तो बच्चों को नहीं पढ़ने होता है और बहुत सारी चीज़ें रिड्यूस हो गई है इस साल भी। तो फिर भी मेरा जो कुछ कोई भी एक्सरसाइज किसी चैप्टर का थोड़ा बहुत बाकी है वो मैं अब कंप्लीट करने वाला हूँ। पिछले साल मैंने पूरा कंप्लीट कर ही दिया, जो कुछ बाकी है अब करने वाला हूँ। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, वीडियो पसंद आए तो लाइक करो और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना। साइंस का ये मैथ्स है, इसी के साथ कॉमर्स का भी मैथ्स पढ़ा रहा हूँ मैं। ट्वेल्थ का भी मैंने पूरा सिलेबस कंप्लीट कर दिया है लगभग, और टेंथ के भी मेरे सिलेबस अब कंप्लीट होने वाला है। तो अगर आपके भाई बहन या कोई फ्रेंड टेंथ ट्वेल्थ में भी है तो उनको भी ये चैनल जरूर जो है शेयर करना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye everyone.